आपके यूटूब चैनल इंडलेस इस्टेडी शेंटर पे आप सभी दोस्तों का स्वागत करता हूँ और आज मैं बात करने वाला हूँ एक नंबर शूटें ना पाए ऐसा जो है PNP के अधिकारी का कहना है और यहां पर सारी प्रक्रिया जो है पूरी हो गई है और थोड़ा सा टाइम इसलिए लगा क्योंकि एक तरीके से मैनुवल चेकिंग हुई हुई थी इसमें क्योंकि आप लोग के जो परिक्षय थे वो एक तरीके से रिजल्ट में बहुत अधिक मात्रा में गिरावट आई तो इसके कार्ड जो है अभी थोड़ा सा बिलम हुआ लेकिन अब जो है कल रात तक सारी प्रक्रियाएं जो थी वो सारी चीज पूरी हो गई है यानि फिर से एक-एक कॉपी के एक-एक अंको को फिर से कर रहा है क्योंकि जैसे ही रिजल्ट आ जायेगा और तो यह ä सारा काम जो भाब करे जल्दी नियुक्ति दिलाने के लिए अभी से योजना बनाना उसने शुरू कर दिया है और उसके बाद इसके लिए साइट वगरा की भी एक तरीके से जो पहले से मेनेजमेंट होती है कि नियुक्ति साइट के लिए जिसे आबेदन करना होगा तो वो भी सिच्छा अथिकारि साइट से पहला चल लही है एक साइट से तो रिजल्ट देने के PNP की तयारी हैं दूसरी तयारी जो भी भागी है उनहोंने वो अफसारी स्टाह्ट कर दी है और सतीसाथ इसमें जो 30,33 परसेन्ट वाले कंडिड़ेटे थे वो अपनी तरफ से भी प्रियासरत है और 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 उसके बाद देखी अभी तो final decision court का आना बाकी है कि 40-45 पे बनेगा कि 30-33 पे बनेगा फिलाल जो result जारी होगा आपका जार पांस होगा वो court के अधीन होके ही जारी होगा क्योंकि final judgment जब तक नहीं आ जाता है तब तक इसका कोई final एक तरीके से result नहीं जारी होगा तो इसलिए आप किसी भी percent के category में आते हों तो धीरेस धहर जरूर बनाए रखें ठीक है और जो बेट कर रहे हैं उनके लिए news थी इसलिए मैंने सुचा आप लोगों को update कर दूँ फिलाल वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्वाद आपका thanks for watching दोस्तों thank you